शिक्स ताउजन एमेज की बैंटरी चाहते हो भी अगर आपका बईड़ साथ अजार है इस प्राइज रेंज में आपको लॉंग बैंटरी लाफ चाहिए बड़ी डिस्प्ले चाहिए उसके बाद अगर आपको प्रसेस्टर भी दगड़ा चाहिए गेमिंग भी करना जाते हो मल्टी डास्किंग भी करना जाते हो अगर आपका बजट कम है ये वीडियो में आपके लिए करों तो बाद करते है बाई सीधा नंबर फो की नंबर फो की बात करो नंबर फो पर यार मैंने रखता है सैंसिंग गलेक्सी M02 को अगर इस स्मार्टफून की बात करूं सबसे प स्टूरिज को एक्सपेंडिबल कर सकते हो वान टीबी तक अगर आपको ज्यादा स्टूरेज रखने के शुकीन हुझा आपका को काम ऐसा कि आपको स्टूरेज ज्यादा रखनी पड़ती है आपके लिए भी पोफेक्ट डील होने वाला प्लस आपको इंफिनिटी वीकट डेखनी को मिल जाती है डूबल कैमरयपक्सर के साथ आपको सेल्फी देखनी को मिल जाती है कंड को पर सम्सथर आपको देखने को मिल जाता है 5000 Madrid मिल जाती है उसके साथ साथ इसकी build quality बहुत ही तगड़ी देखने को मिल जाते हैं तो अगर अगर आपका फून जो है वो गिर भी जाता तो यह तूटने वाला नहीं है इसकी build quality बहुत ही जादा अपर है color बगार है मैंने आपको बता दे है जो भी आपको सही लगता है आप उस color के और जा सकते हो अभी बात कर लेते हैं इसके main specification की थोड़ा सा मैं आपको deeply बता देता हूं तो यह display की बात करों को 6.5 inch PLS LCD देखने को मिल जाते है प्रसेसर की बात करों मैंने आपको पहले ही बता दे कि आपको core core processor इसमें देखने को मिल जाते है जो की 28 nanometer technology के साथ बेस्ट है बेंटरी की बात करूं आपको 5000 mAh की बेंटरी देखने को मिल जाते है camera की बातों को dual camera मिल जाता है 30 megapixel प्लस 2 megapixel selfie की बात करूं आपको 5 megapixel selfie देखने को मिल जाते है storage की बात करूं यह 2 win में आता है 2 GB RAM and 3 GB RAM के साथ प्लस आपको 32 GB storage देखने को मिल जाते है price की बात करूं आपको 7,200 के budget range में Samsung Galaxy M02 देखने को मिल जाएगा तो मैंने आपको बता दिया Samsung Galaxy M02 के यार इसको number 4 पर रखने का एक reason है यार बहुत ऐसे बंदे होते है जब मुझे ऐसे बंदे बहुत message गलते है जिनको non-channel smartphone नहीं जाए होता है तो अगर आपको non-channel smartphone नहीं चाहिए आप Samsung case phone के और जा सकते है बिकोज आपको बहुत ही ज़्यादा सही price range में बेल जाता है अगर आपका budget 7000 है तो आप 200 एक्स्ट्रा पेक कर देना है और आपको 7200 budget range में Samsung Galaxy M02 देखने को मिल जाएगा प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ मैंने link पर वाइड किया हूँ है description box में आपको देखने को मिल जाएगे अगर आप नहीं च्याओर करना है आप च्याओर भी कर जब तो आपको long battery लाफ मिल जाते है camera quality भी इसकी back camera की सही है लेकिन selfie इसकी इतनी अची नहीं आने वाल करूं नंबर थ्री पर यार मैंने रखा आपको को सी थ्री को अगर इस smartphone की बात करो सबसे पहले इसके price range की बात कर लेते तो यार यह smartphone आपको 7500 के budget range में देखने को मिलता है तो अगर आप extra pay कर सकते हो आपके लिए बहुत ही ज्यादा good deal होने वाली है because इसकी build quality बहुत सही है design look wise भी बहुत अपर है and specification की according देखा जाए तब भी यह smartphone थोड़ा सा आगे चला जाता है आपको तीन colors में यह smartphone देखने को मिल जाता है प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इसमें आपको triple camera देखने को मिलेगा दो विट में देखने को मिलता है प्लस आपको micro SD card slot भी द देखने को मिल जाता है अभी बात कर लेते इसके main specification की मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं deeply तो display की बात करूं आपको 6.43 इंच IPS LCD देखने को मिल जाते है प्रसेसर की बातों को helio G35 देखने को मिल जाता है storage की बातों को 3 GB RAM मिल जाते है प्लस 32 GB storage battery की बात करूं इसमें 1000 ms की battery मतलब आपका तो एक दिन से मतलब दो दिन भी आपके नॉर्मली निकल जाएंगे अगर आप जादा यूजर नहीं करते तो आपके दो दिन तो नॉर्मली ही निकल जाएगे प्लस आपको 10 Watt का fast charger मिल जाता है camera की बातों को triple camera मिल जाता है 30 Megapixel के इसा selfie की बात करूं आपको 5 Megapixel Selfie मिल जाती है प्राइस की बात करूं आपको 7500 के बजट में Poco C3 देखने को मिल जाएगा तो बहीं मेन स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया Poco C3 के इसकी जो Selfie है वह average देखने को मिल जाती है लेकिन जो back camera है उसकी quality आपको सही देखने को मिल जाती है इतनी आपके दो दिन निकल जाएंगे मतलब जैसे भी यूज करना जाते हो जितना भी यूज करना जाते हो भी आपको सही लगता आप ले सकते हो प्लस इसकी build quality भी अच्छी है अगर आपके हाथ से गिर भी जाता है जे self enjoy वह तूटने नहीं वाला Poco brand नाम बना गया भी अपना आगे बात करते है नमबर टू की नमबर टू की बात करो नमबर टू पर मैं रखा realme c11 को तो सबसे पहले बता देना चाहते हूं यार इसका लुक बहुत ही ज्यादा अपर है अगर आपको look matter करती है design matter करता है आपके लिए perfect deal होने वाला है realme c11 आप इस smartphone के और जा सकते हो इ लेकिन मुझे gray color में जादा सही लगता है आप देख लेना जो भी color आपको पसंद आता आप उसके और जा सकती हो आपको 6.5 inch का hd pro display देखने को मिल जाएगा dual camera है ठीक है 5 megapixel के साथ आपको selfie देखने को मिल जाए जिस पर 1080p पर video recording कर सकते हो प्लस मैं आपको बता देना चाहत तो इसमें भी आपको media deck Helo G35 देखने को में देगा जो की 12 nanometer technology के साथ based है तो यह 12 nanometer technology के साथ based है तो आप gaming कर सकते हो easily normally कर सकते हो आपको कोई भी issue problem नहीं आने वाला अगर आपने call of duty यूज़ करने है या अगर आप जीवगारा खेलना जाते हो आप easily normally खेल जाते हो आपको क बहुत ही ज्यादा good deal आपके लिए हो सकती है आगे बात करते है number one की number one की बात को number one पर यार मैंने रखा infinix smart four plus को तो सबसे पहले भी मैं आपको यह चीज़े कहा देना चाहता हूँ कि इसको number one पर रखा है ऐसा बिलकुल भी नहीं है कि यह number one पर है तो बहुत ही ज्यादा अ ठीक है तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि यह चार कलर्स में देखने को मिलता है एंड यह smartphone चारों ही color में बहुत ही ज्यादा suit करता है ठीक है तो अगर आपने जाना Infinix smart four plus की और परी आप चाह सकते हूँ मैं आपको यह भी बता देना चाहता हूँ जो कि इस phone की खास देखने को मिल जाता है जो कि 12 nanometer technology के साथ बेस्ट है तो अगर आपने गेमिंग बैरा करनी है आपके लिए परफेक्ट है यहां multitasking करना चाते हो आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है तो भी main specification मैंने आपको बता दिया Infinix smart four plus के तो यह इसके specification थोड़ी से जादा अच्छे हैं जितनी भी मैंने आपको smartphone बताए because आपको processor अच्छा मिल जाता है 600 image की battery मिल जाती है अच्छे color अच्छा design एंड जो display का size है वो भी आपको बड़ा देखनी को मिल जाता है 7000 के budget range में तो भी अगर आप नहीं जाना Infinix smart four plus के और आप जा सकता है आपके पैसे घराब नहीं ह ऑले अगर आपaciaatależ चाहते हो लिंक मैंने प्रुआईड किया आपको सभी के description box में देखने को मेह घघर आपको 7000,20000,20000,500,2500 अगर आपका वज़िए डेड़ लाग तक पिया सभी के लिंक मैंने प्रवाइड किया हूं आपको डिस्क्रप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगा अगर आपने चावड कर सकते हो तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खतम अगर आपको मेरी वीडियो को लाग करते हैं आपको डिस्क्रप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाब ऊसको जावड कर लाएंग वेल तेल नाक्स तो वीडियो में ने वीडियो को साथ तिंक्यो